महिलाओं के लिए संभोग के समय चरम सुख को पाना ही असली सुख होता है। यदि महिला के साथ लंबे समय तक संभोग करना है तो पिछवाड़े से करना ज्यादा सही विकल्प है। जिस स्त्री के स्तन बड़े और ऊंचे होते हैं तो उसकी योनि भी सामान्य से बड़ी होती है। जब कोई बूढ़ा पुरुष किसी जवान स्त्री की योनि में लिंग डालता है तो उसे रस्सी के सहारे पुल पार करने जैसा एहसास होता है। जिस औरत के दोनों स्तन बड़े होते हैं उस औरत के साथ संभोग करते समय मर्दों को सबसे ज्यादा आनंद आता है। जो पुरुष सुहागरात के दिन औरत के हाथ से दूध पीता है, ऐसे पुरुष पूरी रात संबंध बनाने का मजा लेते हैं। पुरुष द्वारा स्त्री में गुदा संभोग करने से पुरुषों का लिंग हमेशा सीधा और खड़ा रहता है। जब स्त्री का रज और पुरुष का वीर्य एक साथ गिरता है तो दोनों को चरमोत्कर्ष की प्राप्ति होती है। जब पुरुष स्त्री के निप्पल को अपने दांत से काटता है तभी स्त्री की योनि बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाती है। संभोग के दौरान जिस स्त्री का पेशाब निकल जाए तो समझो उस स्त्री की योनि बहुत श्रीन होती है, जिसको वो एक दूसरे के साथ बयान नहीं कर सकते, केवल महसूस ही कर सकते हैं। चालीस की उम्र के बाद महिलाएं संभोग के लिए और भी ज्यादा दिलचस्प हो जाती हैं। जिस स्त्री के अंदर संभोग की ज्यादा इच्छा होती है वो हमेशा गैर मर्द की तलाश में रहती है, जिससे उसकी योनि को संतुष्टि प्राप्त हो सके। पुरुष अपने से कम उम्र की स्त्री और स्त्री अपने से बड़े उम्र के पुरुष के साथ संभोग करना सबसे ज्यादा पसंद करती हैं। महिलाओं के स्तन बहुत से फैटी टिश्यू से मिलकर बने होते हैं, जिनको कम करके आप अपने स्तनों को कम कर सकते हैं। महिलाओं को संभोग करने के लिए सिर्फ एक कारण की जरूरत होती है, लेकिन मर्दों को बस एक जगह की। खड़े होकर संभोग करने से महिलाओं की योनि सख्त और ज्यादा आनंदमयी हो जाती है। एक औरत ऐसे पुरुष के साथ हमेशा संभोग करना चाहेगी जो उसकी योनि की गर्मी को जल्दी शांत कर सके। एक औरत निर्वस्त्र होकर तभी संभोग करती है जब उसको अपने मनपसंद पुरुष के साथ संभोग करने का मौका मिलता हो। अपनी पत्नी को उन महिलाओं से दोस्ती न करने दें जिनकी स्तन और पीछे का हिस्सा बड़ा होता है, क्योंकि ऐसी महिलाएं ज्यादातर चरित्रहीन होती हैं, जिससे आपकी पत्नी भी चरित्रहीन बन सकती है। चालीस प्रतिशत महिलाएं यह सोचती हैं कि एक पुरुष उनके लिए अच्छा दिखने की तुलना में अच्छी तरह से शिक्षित होना ज्यादा महत्वपूर्ण है।